वन आज हम सेवन्थ क्लास की उड़ान वर्कबुक की वर्कशीट ट्वेंटी और ट्वेंटी वन को सॉल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक मेरे चैनल का हिस्सा नहीं बने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो देखिए, शुरुआत करते हैं worksheet twenty, active passive voice. तो इसमें हम बच्चों एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में चेंज करना सीखेंगे। तो अब यहाँ देखिए, सबसे पहले राम प्लेज फुटबॉल। यहाँ पर एक सेंटेंस दे रखा है कि राम फुटबॉल खेलता है। ये एक्टिव वॉइस में है बच्चों, इसका हमें पैसिव वॉइस बनाना है। तो यहाँ इसने बना कर दिखा रखा है कि किस तरह से बनाना है। तो इसके कुछ रूल होते हैं, एक बार थोड़ा उन रूल को मैं समझा देती हूँ बच्चों कि एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस बनाते समय सबसे पहले तो सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट करना होता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में चेंज होगा और ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बन जाएगा। ठीक है, जैसे राम हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट है और फुटबॉल जो है वो यहाँ हमारा ऑब्जेक्ट है। आ गया समझ में? तो सबसे पहले फुटबॉल को हम सब्जेक्ट बनाएँगे। देखो ये फुटबॉल लिख रखा है, है ना। दूसरी बात, इसमें अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दे रखी है तो इज एम आर और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होगा। ये ज़रूरी याद रखना है कि जब भी हम एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस बनाते हैं तो वर्ब की थर्ड फॉर्म ज़रूर आती है और एक इसके अंदर बाई का प्रयोग ज़रूर होता है। फर्स्ट फॉर्म है तो is am are plus third form आएगी, अगर सेकंड फॉर्म है तो वो, वो जो है वाज वर और प्लस थर्ड फॉर्म आ जाएगी। ठीक है, इस तरह से कुछ रूल है बच्चों, आपको क्लास में समझाए भी गए होंगे। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ देखो फुटबॉल का इसने सब्जेक्ट बना दिया, फर्स्ट फॉर्म है तो यहाँ फर्स्ट फॉर्म के लिए यहाँ इसने इज, फुटबॉल सिंगुलर है तो इज आएगा, अगर प्लूरल होता तो आर आ जाता। ठीक है, फुटबॉल इज, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज हुई है, प्ले की जो है प्लेड यहाँ पर आ गई है। उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद बाई का यूज होता है, यहाँ देखो बाई, और जो हमारा ये सब्जेक्ट था यहाँ पर राम, वो यहाँ जाकर हमारा ऑब्जेक्ट बन जाएगा। आ गया समझ में? तो ये सेंटेंस कैसे बन गया, football is played by Ram, Ram के द्वारा फुटबॉल खेला जाता है। यहाँ पर तो था राम फुटबॉल खेलता है और यहाँ बन गया फुटबॉल राम के द्वारा खेला जाता है।
अब आगे देखिए एक बार, सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर। सेकंड क्वेश्चन इसने दिया है सीना राइट्स अ लेटर। अब देखो हम कैसे करेंगे। ये हमारा ऑब्जेक्ट है ए लेटर, सब्जेक्ट है इसमें सीना, ये ध्यान रखना है आपको। तो इसका ए लेटर यहाँ सब्जेक्ट बन गया, राइट्स है तो फर्स्ट फॉर्म है यानी एस I S है तो इज़ एम आर, एक लेटर सिंगुलर है तो इज़ आ जाएगा। इसके बाद इसके बाद थर्ड फॉर्म आएगी राइट की रिटर्न, और वर्ब के फॉर्म के बाद बाई का यूज और सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट बन जाएगा यानी यहाँ पर शीना आ जाएगा और लास्ट में फुल स्टॉप। क्या बन गया ये? A letter is written by Sheena. आ गया ना समझ में बच्चों? अब तीसरा सेंटेंस देखते हैं, Geeta is doing her homework. अब बताओ कैसे बनेगा? हर वर्क, वर्क दे रखा है ना, हर वर्क इज डूइंग है। अब यहाँ पर भी ध्यान देना है बच्चों, इज लिखेंगे लेकिन डूइंग दे रखा है, डू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है डू, उसके साथ I N G भी है, तो हम क्या करेंगे, थर्ड फॉर्म लगाएंगे। डू का तो थर्ड फॉर्म बना देंगे हम, ठीक है, लेकिन I N G भी है। अब I N G का क्या होगा, बी के साथ I N G use होगा बच्चों, ठीक है, और इज के बाद बीइंग लगेगा पहले, हर वर्क is, उसके बाद आ जाएगा यहाँ पर बीइंग डन, उसके बाद थर्ड फॉर्म डू की थर्ड फॉर्म आ गई, बाई का यूज आ जाएगा और बाई और गीता और फुल स्टॉप बाद में लास्ट में क्या आ गया, her work is doing done, her work is being done by Geeta, ऐसे बनेगा ये, ठीक है। अब आगे है यहाँ फोर्थ, प्लक द फ्लावर, फूल तोड़ो, प्लक द फ्लावर. तो इसका जो है ना बच्चों, अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट हो रहा है सेंटेंस तो ये लेट वाला सेंटेंस बनेगा। लेट आएगा, लेट द फ्लावर, यानी उसके बाद सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट यहाँ आएगा, लेट द फ्लावर, और फिर बी का यूज होगा यहाँ, और प्लक की थर्ड फॉर्म आ जाएगी प्लक्ड और full stop. Let the flower be plucked ऐसे आएगा। अब आगे है यहाँ पर पांचवा sentence, fifth sentence, I love chocolates. इसको कैसे लिखेंगे बताओ? चॉकलेट्स हम लिखेंगे चॉकलेट्स। अब देखो लव है यहाँ पर, है ना, यानी फर्स्ट फॉर्म है, इज एम आर आएगा। चॉकलेट और ये है चॉकलेट्स यानी प्लूरल हो गई, तो इसके साथ आर आ जाएगा बच्चों। चॉकलेट्स आर, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लव्ड, फिर बाय का यूज और आई का ऑब्जेक्ट मी बनता है। ये आपको ध्यान रखना है बच्चों। आई का ऑब्जेक्ट होता है मी, यू का यू होता है, ही का हिम होता है, सी का हर होता है, दे का देम, दे का देम। ऑब्जेक्ट, ये सारे ऑब्जेक्ट थे जो मैंने अभी बताए। अब आगे देखो एक बार, सिक्स सेंटेंस है यहाँ, you have done a good job. अब यहाँ देखो ये हमारा सब्जेक्ट है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। अब हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बनाएंगे। तो ए गुड जॉब सब्जेक्ट के रूप में लिख दी हमने। अब देखो हैव है, है ना, और इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है। कैसे बनाएंगे, गुड जॉब सिंगुलर है तो इसके साथ हैज आ जाएगा और हैज के साथ बीन का यूज करेंगे हम। A good job has been done, third form आ गई, डन बाय का यूज आएगा और यू का यू यहाँ पे आ जाएगा। A good job has been done by you, ऐसे बन जाएगा। अब आगे यहाँ पर है सेवन्थ सेंटेंस है, he will help his friend. अब ये बताओ बच्चों कैसे आएगा, his friend यहाँ हमारा ऑब्जेक्ट है तो इसका सब्जेक्ट बना लेंगे हम। His friend will है तो हम विल लिखेंगे, इसके साथ बी लिखेंगे, शैल बी will be ऐसे आते हैं ये, ठीक है। और हैज have had होता है तो has been have been had been आ जाएगा जब हम एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में बनाएंगे तब। His, his यहाँ पे हिज आना बच्चों, ये थोड़ा गलती से ही लिख दिया। His friend will be और थर्ड फॉर्म हेल्प किया जाएगी, हेल्प्ड बाय, और यहाँ ही दे रखा है ना ये, तो ही का ऑब्जेक्ट होता है हिम, हिम आ जाएगा। ये सेंटेंस बनेगा his friend will be helped by him. अब आगे देखिए, आगे है ये eighth sentence, she prepared tea. अब इसको कैसे बनाएंगे, टी प्रिपेयर्ड है, देखो सेकंड फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है तो वाज वर आएगा, टी जो है वो सिंगुलर है तो वाज आ जाएगा, टी वॉज प्रिपेयर्ड। अब यहाँ आ जाएगा प्रिपेयर्ड बाय और सी होता है तो सी का ऑब्जेक्ट बनाते टाइम हर बन जाएगा और फुल स्टॉप लगेगा। टी वाज ये बन जाएगा tea was prepared by her. अब आगे है ninth, Siya had written a paper, ये बनेगा ए पेपर हैड, देखो अब हैड आया तो इसके साथ बीन आएगा, हैज है हैड के साथ बीन आएगा, ठीक है। ए पेपर हैड बीन, आगे आ जाएगा रिटर्न बाय, बाय का यूज और सिया और फुल स्टॉप लग जाएगा। A paper had been written by Siya. अब आगे है यहाँ पर टेंथ, हेल्प द पुअर। ये बताओ बच्चों कैसे आएगा। देखो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू है ये सेंटेंस, ठीक है, इम्पेरेटिव सेंटेंस बोलते हैं इनको। तो अब मुझे बताओ कि क्या आना चाहिए। ये लेट वाले होते हैं, लेट से शुरू होंगे, लेट लगेगा, फिर यहाँ पर सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट जो होगा उसका सब्जेक्ट बन जाएगा लेट द पुअर, फिर बी का यूज होगा और थर्ड फॉर्म आएगी, हेल्प की थर्ड फॉर्म हेल्प्ड बन जाएगी। तो ये हो जाएगा let the poor be helped. आगे बच्चों समझ में, अब आगे आ जाती है Worksheet 21 और इसमें दे रखा है डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच, यानी कि इनको नैरेशन भी बोलते हैं। तो अब इसके एग्जाम्पल दे रखे हैं, देखिए यहाँ इसने कहा है direct speech, said to me, Ram said to me the earth revolves round the sun. तो एक बार तो ये समझो बच्चों कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट होते क्या हैं। डायरेक्ट स्पीच होता है कि जो भी बात हम किसी के द्वारा कही गई बात को जब हम डायरेक्ट वे में कहते हैं तो वो डायरेक्ट होता है, सीधा जैसे उसने कही है कोई बात एज it is ऐसे ही बोलना, वो है डायरेक्ट स्पीच। और उसमें कुछ थोड़ा सा बदलाव करके जब हम वो बात बोलते हैं तो वो होता है इनडायरेक्ट स्पीच। अब यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल दे रखा है Ram said to me, Ram ने मुझसे कहा, the earth revolves round the sun, धरती सूर्य के चारों ओर चक्र लगाती है, घूमती है।
इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे बनेगा? राम, ये जो सेड टू है ना बच्चों, ये टोल्ड में चेंज हो जाएगा। राम टोल्ड मी दैट, और ये कोमा इन्वर्टेड कोमा हटा के दैट का यूज होगा। और ये सत्य है, ये ट्रूथ है, जो भी हैबिचुअल है या ट्रूथ है, जो हिस्टोरिकल फैक्ट हैं, वो बच्चों सेम एज इट इज़ रहते हैं, उसमें टेंस चेंज नहीं होता है, इसलिए ये सेम आ जाएगा, the earth revolves round the sun, और फुल स्टॉप लग जाएगा। यहाँ पर एक एग्जाम्पल और दे रखा है, I said to him, मैंने उससे कहा, you are a good boy, तुम एक अच्छे लड़के हो। तो देखो आई लिखा, फिर सेड टू किसमें बदल गया, टोल्ड में, हिम का हिम आ गया, कोमा इन्वर्टेड कोमा हटा के आपको याद रखना है कि दैट का यूज होता है, जहाँ पर भी इन्वर्टेड कोमा है ये और कोमा है, इन्वर्टेड कोमा शुरू होता है वो हट जाता है, दैट आ जाएगा। फिर एक और बात ध्यान देनी है बच्चों, अब आपको यहाँ पर देखो इसमें I told him that, that तक तो आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पर क्या होता है कि अगर फर्स्ट पर्सन है, यहाँ पर कोई भी प्रोनाउन फर्स्ट पर्सन नाउन या प्रोनाउन है, फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन, तो वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, ये इसके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अगर यहाँ पर यहाँ सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन प्रोनाउन, तो वो यहाँ ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा। आपको ये ध्यान जरूर देना है, ये यहाँ सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है बच्चों, ठीक है। I said है, हिम ऑब्जेक्ट है। अब यहाँ यू है और फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन कौन से होते हैं ये भी आपको याद रखने हैं। तो देखिए फर्स्ट पर्सन है I, my, me, we, our, us, ये हैं फर्स्ट पर्सन। ये फर्स्ट पर्सन अगर यहाँ इसकी जगह यहाँ फर्स्ट पर्सन में से आ जाए, कोई भी आई आ जाए, वी आ जाए, तो ये जो है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होंगे। और अगर इसकी जगह सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन होता है you, your, you, ठीक है। अगर यू है तो वो सेकंड पर्सन जो है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा। तो देखो सब्जेक्ट यहाँ वो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा। यहाँ ऑब्जेक्ट है हिम, तो हिम का देखो यहाँ सब्जेक्ट ही आया है ना, ही। इज एम आर जो होते हैं वो वाज वर में चेंज होता है, is am are was were में चेंज होते हैं, ये ध्यान रखना। और वाज वर हैड बीन में चेंज होते हैं, वाज वर हैड बीन में। First person, first person second person में चेंज हो जाएगा, second person had plus third form में चेंज हो जाएगा। बच्चों आपको अगर ये अभी तक नहीं आए हैं तो आप मेरे चैनल पर भी जो है नरेशन देख सकते हैं और उसमें मैंने अच्छे से समझा रखे हैं सारे रूल। अगर आपने अभी तक नहीं देखे तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में English ग्रामर में जाइए और वहाँ पर आपको ये टॉपिक मिल जाएगा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच वाला, उसमें आप इजीली जो है वो समझ पाएंगे। तो अब यहाँ पर देखिए एक बार, यहाँ मैं डिटेल में आपको नहीं समझा सकती, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अब देखो यहाँ पर यू का ही बन गया है, is am are was were में चेंज है तो ही के साथ वाज आता है और एक गुड बॉय आ गया, तो बन गया I told him that he was a good boy. Direct speech था कि मैंने उससे कहा तुम एक अच्छे लड़के हो, और इनडायरेक्ट में हो गया मैंने उसे बताया कि वह एक अच्छा लड़का था। तो देखो कितना अंतर हो गया इन दोनों में, है ना। यहाँ देखो डायरेक्ट स्पीच दे रखी है, you said to me you are a good boy, तुमने मुझसे कहा तुम एक अच्छे लड़के हो। अब इसको बनाना है हमें, तो हम कैसे करेंगे, देखो ये जो you said to me है ना, इसको बना देंगे, you said to हो जाएगा टोल्ड में चेंज और मी और कोमा इन्वर्टी कोमा हटा के आ जाएगा दैट। अब जो ये यू है सेकंड पर्सन, ये ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज और ऑब्जेक्ट है हमारा मी, तो मी का सब्जेक्ट हम आई बनाएंगे। Is M R है तो ये वाज में चेंज हो जाएगा और ए और फिर आ जाएगा गुड बॉय और लास्ट में आ जाएगा full stop. You told me that I was a good boy, ये बन जाएगा। अब इसी तरह से यहाँ है ये my mother said to me you are a good boy. अब इसको कैसे बनाएंगे, my mother said to change हो जाएगा बच्चों टोल्ड मी, और told me comma inverted comma हटा के आ जाएगा दैट। फिर यू है, you change हो जाएगा मी में, मी का हो जाएगा आई और यहाँ हो जाएगा आर का वॉज ए और फिर आ जाएगा गुड और boy full stop. My mother told me that I was a good boy. आगे देखिए, आगे है यहाँ first sentence, my teacher said to Rahul you are a good boy. अब इसका बनाओ, हाँ क्या बनेगा देखो, ये बनेगा my teacher told Rahul, मेरी टीचर ने राहुल से कहा, राहुल that you है ये सेकंड पर्सन राहुल में चेंज, राहुल लड़का है ना बच्चों, तो इसकी जगह यह ही आ जाएगा, ठीक है। लड़के की का नाम दे रखा है तो ही आएगा, लड़की का नाम दे रखा होता तो यहाँ सी आ जाता। ही आर जो है वो वाज में चेंज हो जाएगा, ही के साथ वाज आएगा। He was a good boy, ऐसे आएगा ये। आपको ये पूरी एक लाइन में लिखना है बच्चों ये सेंटेंस, मैं तो यहाँ जगह कम है ना इसलिए ये इस तरह से लिख रही हूँ। आगे है teacher said the sun rises in the east and sets in the west. अब ये देखो बच्चों, ये जो है हिस्टोरिकल फैक्ट है और सत्य भी है ये बात कि टीचर ने कहा कि सूर्य जो है ईस्ट में उगता है, पूर्व में उगता है और पश्चिम में छिपता है। तो ये एज it is बात आ जाएगी। इसमें सिर्फ हमें टीचर सैड that बस इतना लिखना है और बाकी ये जितना है ये सारा आ जाएगा यहाँ पे कि the sun rises in the east and sets in the west. Same यहाँ पर आपको ये सब लिख देना है। आगे है his father said to Ram I am not feeling well. इसका आएगा his father said to change हो जाएगा टोल्ड में, फिर आ जाएगा राम, कोमा इन्वर्टेड कोमा हटा के आ जाएगा दैट। अब देखो आई है बच्चों यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा, है ना, आई फर्स्ट पर्सन है और फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, his father में चेंज होगा। His father का मतलब यहाँ पर आ जाएगा ही, और ही के साथ वाज आएगा, is M R was were में चेंज होंगे। फिर नोट का प्रयोग है तो नोट आएगा, ही वाज not, और फिर ये फीलिंग और वेल ऐसे आ जाएगा। His father told Ram that he was not feeling well और फुल स्टॉप आ जाएगा। अब आगे देखिए, ये है seven sentence. The principal said to Ram you should work hard for the test. और ये हम बनाएँगे इनडायरेक्ट में, the principal said to जो है वो टोल्ड में चेंज हो जाएगा, टोल्ड राम, फिर कोमा इन्वर्टेड कोमा हटा के दैट लगाएँगे। अब यू जो है सेकंड पर्सन है, ये ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट राम है तो राम का यहाँ पर ही आ जाएगा, he should work hard for the test, full stop, ऐसे आ जाएगा। The principal told Ram that he should work hard for the test. अब आगे है यहाँ देखिए eighth sentence, his father said to his mother you are sick. इसको बताओ बच्चों कैसे आना चाहिए। हाँ, his father told his mother दैट, अब यू है ना, यू में his mother में चेंज हो जाएगी, इसका शी आ जाएगा। She is am are was were में, तो सी के साथ वॉज, she was sick और फुल स्टॉप, ये ऐसे आएगा। आगे है अब ninth sentence, Ram said to Siya, Ram ने सिया से कहा यू कुक टेस्टी फूड। इसको कैसे लिखेंगे? राम टोल्ड सिया दैट, अब यू है सिया में चेंज हो जाएगा, क्या आ जाएगा? सी फर्स्ट फॉर्म है यहाँ, सेकंड फॉर्म में चेंज हो जाएगी, सी कुक्ड टेस्टी फूड और फुल स्टॉप लग जाएगा। Ram told Siya that she cooked tasty food. अब आगे देखते हैं। बस बच्चों यहीं तक थी ये हमारी वर्कशीट, आज English की यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। तो फिर हम नए सब्जेक्ट के साथ फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।